देखिए हमारी DSP साब से बात हो चुकी है हमने पूरे अकाउंट की तफसील दे दिये जी देखिए आप बात महीं समझ रहे हैं पिछले पांच महीनों से यहां किसी को सालरी नहीं मिलिए इसलिए प्लीज आप जैसे ये फाइल पहुंचते अब DSP साब को बोली कि जल से जल इस पर साइन करें ताकि इनकी सालरी रिलीज हो जी महरबानी करें हां जी ये लीजे ये फाइल सीधा DSP साब तक मौच नहीं चाहिए सालरी मोभी चीतिक मेसेज करके बताती हूँ इसमें काया हम आओते तो हम भी यही करते हम अब तक तो कुछ किया नहीं कुछ कहा अपने पुषपा जी हमने नहीं हमने कुछ नहीं कहा एक मिर ज़रा हटी अप पीछे हेलो हां जी मंगल्दीव ज़लर्स हम बोल रहे हैं हेड कॉंस्टेबल पुषपा सिंग अमा समझ क्या रखा है अपने हमको हम क्या चोर है दकैत है नेता है माल्या है जो आपका सारा पैसा उड़ा के लेके जाएंगे यहां से हां अरे फोन करकर के परिशान करके रग दिया हम एक साथ इककठा हमारी सालरी हो रहे रही हां और पांच महिने की हाग जी हाँ भाबा मिल रही है सालरी पांच महिने की एक साथ तोु लखनव आजा तीरे उधार ली वेपैसे भी और तुझे लखनव भी गुमा दूंगी रुब कॉन हमा नहीं का होता है देखे हम आपन नहीं सोप आते हैं गर्मी में, इसले आपके लिए एसी वुक्कियां एक्दम बढ़िया वाला, हवा ऐसी जैसे बरफ के तुफान में थंडी थंडी आइसक्रिम कहा रहे हूं, एक्दम संसनाती थंडी थंडी हवा, एसे फर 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 करके लगे की मूपे बता रहे हैं, अगले अगले हपते आएगा तो आएगा बस और कुछ नहीं सुनना हमें, बस हम यहाँ पर रिपोर्ट लिखवाने आए हैं, कौन लिखेगा, हेलो आरियन, हेलो अनाया, बताईए, हम क्या कर सकते हैं आपके लिए, हम यहाँ इंसाफ मांगने आए हैं, वी वांट जस्टिस, हम पढ़ाई पर कॉंचेंट्रेट नहीं कर पाते हैं, कार्टून्स, मॉवीज, इंजॉई नहीं कर पाते हैं, हमारे सारे फ्रेंट्स हसते हम पर, हमारी सोशल लाइफ पूरे डिस्टर्ब हो चुकी है, और यह सब हमारी मॉम डेट की वाज़े से हुआ है, हमें अपने पै सविधान कहता है हमारा, अपना अधिकार जानना हर देशवासी का कानूनन हक है, तो सम्विधान में साइज भी तो लिखा होगा ना, कि कौन से साइज के देशवासी कोई अधिकार है, धान जितने तो है यह बच्चे, इनको सम्विधान क्या खाक पल ले पड़ेगा, अभी पौदे जितनी हो बेटा एक मिनिट आर्यन और अनाया आप पहले अच्छे से हमें एक्स्प्लेइन कीजी कि आपके मॉम डड़ नी किया क्या ओके तो हम पूरी बात बताते नहीं करके दिखाएंगे क्योंकि सच तो यह है कि हमें भी नहीं पता कि हमारी प्रॉब्लम क्या है इसलिए आपको करके दिखाना ज़रूरी है तो दिखाओ फिर एक्शन तो कहिए एक्शन ये लो तुमारी चाहे कुछ बात करने मुझे क्या? मुझे टूहंडर रूबिस आई क्यूची है टूहंडर रूबिस? आईब्रोस बनवानी है ठीक तो लग रही है आईब्रोस अरे ठीक है अभी दो दिन में रावन जैसे दिखने लगीगी च्या पता रावन भी तुम से अच्छा दिखता हो क्या? क्या बोला? कुछ नहीं, दो दिन के बाद देख लेगी क्यों? अभी सुबही तुम्हें शेव किया था ना? तुम्हें कर रही है तुम भी कर लो अब मेरी बात साफ साफ सुनो मैं तो तांग आच्चुकी हूँ तुम्हार सामने हाथ फेलाते फेलाते छोटी छोटी जरूरते पूरी करने के लिए मुझे तुम्हार ये शकल देखनी पड़ती है और उसमें से भी आदी जरूरते तुम्हें तो वेस्ट आफ मनी लगती है हट हो चुके है मेरी सेल्फ रिस्पेक्ट अब मुझे मेरा हख चाहिए मुझे इस घर की काम करने की सैल्फ चाहिए दिमाग खराब है तुम्हारा अपने इघर में काम करने का कोई भला सैल्फ दे लेता है मुझे चाहिए मैं कुछ नहीं सुनने वाली मुझे सैल्फ दो वर्ना वर्ना क्या? वर्ना हची न दीदी, अपना फोन दीजिए तो आपको तकी फेल, बिठे की मेरा फोन दीजिए थेंक यू मैं आखरी बार तुमें कह रही हूँ मुझे सैल्फ दो, नही तो नही तो क्या? नही तो मुझे सैल्फ दो वर्ना मैं घर की ऐसे ही किंती चीजों को तोड़ दी रहूँगी दिमाग खराब दो आखराब दो आखराब बस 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 हम आप दोनों की प्रोब्लम बहत अच्छे समझ गए अब आप दोनों घर जाएए अपना होमबर कंप्लीट कीजिए और हम प्रोमिस करते हैं कि दो दिन में आपकी प्रोब्लम सॉल्व कर देंगे थैंक यू देदी पुष्प पुष्पा जी जी मैडम सेर जड़ा बुलाई इनके माबाब को जी मैडम सेर और जी मेरा फॉन पुष्पा जी पुष्पा जी फॉर्टीन मेड़ा पिक्सल का कैमरा था मस्त सेल्फी आती थी संतू ए संतू रोना ने रोना ने रोना ने गिर जाए अब तो असे सैल्री तो मिल रही ना अपने को तो उसमें से एकदब बढ़िया वाला ले लेना फोन आठाइस मेगा पिक्सल का ले लेना उस भी तो और अच्छी आएगी सेल्फी सिरह हमारे भी खींचना सेल्फी मेरा बाबाब तूट गयर नाया खरे देगे नाया ले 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 यह हम गिर जाएंगे कई साल पहले आई थी जिसका नतीजा आज तक भुगत रहे है आपको भी सजदी के प्राब्लम है मुझे भी है आपने डेली सुभे उटके प्राना आया तो और उसे बहुत अपट है संतोष जी आप ज़रा खुल कर समझाएंगे देखे हम खुल के बताते हैं कई साल पहले हम इने इनके घर पे शादी के लिए देखने गए थे इने देखते ही घरवालों ने हमसे पूछा कैसी है अच्छी है अच्छी है तभी हमें चीक आ गई अच्छी घरवालों को लगा कि हमने कहा अच्छी है और हमारे साथ जो हुआ वो कौन बताएगा मैडम जी पैरों में साड़ी अटक गई थी मू के बल गिर पड़े इनके अम्मा के पैर में रिष्टे धारों को लगा कि बहु पैर छु रही है कुछ बोलने समझने की नोबत आते उसके पहले आरेन पेट में अब आप भी बिताएगे देखिए देखिए हमको ध्यान से हमको देखकर आपको नहीं लगता कि हम इनसे बहतर पार्टनर डिजब करते मेटा मोबाईल और जीवन साथी कि यही तो समस्या है हमेशा हमको यही लगता है कि थोड़ा और रुप जाते तो इससे बहतर मिल सकता था बिल्कुल हमारे लल्ला की तरह नला थोड़ा और रुख जाता ना तो कई गुना बहतर बहुं मिल सकती थी उसको मगर नहीं चुप रहिएगा आप आप बताएगा अरे इनसे पूछी मैडम जी सारी प्रोब्लम इनी को है सेलरी मांग रही है कहती है कि हर इने जो यह घर का काम करती है उसकी इने सेलरी चाहिए अब आप ही बताएगे मैडम जी अपने घर का काम करने के लिए कोई सेलरी मांगता है क्या हां काम करेंगे तुम्हारे घर में और सेलरी मांगने जाएगे पोड़ों उसके घर में मैडम जी बात सेलरी की नहीं है बात आत्मसमान से जीने की है, क्यों छोटी-छोटी जरूरतों के लिए हमें इन पतियों का मुह देखना पड़ता है, क्यों हर वक्त, हर जगे, हर बात पर पैसों के लिए इन पर निर्भर हैना पड़ता है, और उपर से पति को हमारी कोई वैल्यू नहीं, आप बताई, आप औरत जाता है, और उपर से इन मर्दों को हमारी कोई वैल्यू नहीं है, आपको चलेगा ऐसा पति, चलेगा, तो लपड़ लगाएंगे खीच के उसके मूँ पर उसके मूँ से एक कोई बात निकलेगी, दरोगाजी देखे तो बहुत तुमसा नहीं देखा, सही है, एक दम सही है करिश्मा माडव, सही है क्या सही है, अपने प्रती को डरा के दमका के रखती है, चाहती है कि दुनिया के सारी प्रती भी डरे से मेरे, अच्छा पुछभाजी, हम रखती है, आप बोलिये, माडम जी, देखे, अगर हम घर में माली रखते हैं, तो महीने का पंदरा सो तो महीने के दो हजार रुपे लेती है, और कपड़े बरतन वाली उभे मेने के हजार रुपे लेती है, और हम घर का सारा काम करते हैं, फ्री में, आइब बनवाने के लिए 200 रुपे मांगे ना तो कहते हैं, फिजूर कर्ची करती है, ये पूरी दुनिया में अपने काम से पहचाने जाते हैं, और हम कुछ भी कर लें, हाउस वाइफ के हाउस वाइफ, मैडम जी, आप बताइए के इसके आगे हमारी कोई पहचान नहीं है, लेकिन पहचान चाहिए, क्यों, क्या इतना कापी नहीं, कि तुमारा अपना एक घर है, और उस घर की तुम मॉलकिन हो, हा आपने जेब खर्च के लिए इनके पर्सन पैसे चुराने पड़ता, और हम ध्यरे मालकिन, तो वो, हाँ? हम पैसे चुराएंगे, जब तक हमारी सालेरी के शर्ट नहीं मानी जाएगी, नहीं मानी जाएगी, नहीं मानी जाएगी, हम पैसे चुराएंगे, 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 चुराएंगे तजुर्बा कहता है हमारा कि आप दोनों के रिष्टे को जरूत है तो थोड़ी से ताल मेल की एक दूसरे को समझने की आप लोग ना आडम सर पर जिस अकड से चिंतन भाई साब यहां से निकले है न हमें नहीं लगता उनको इनकी बिल्कुल भी चिंता है अगर हम होते हैं इनकी जगा हम धरना पे बाइट जाते और तब तक नहीं हिलते जब तक इस चिंतन नाख रगडतों हमारे सामने नहीं आता और इनका सैलरी वला बात नहीं मानता रिलाक्स करिश्मा सिंग हमने ये थाना खोला है ऐसे मैटर्स को सुलजाने के लिए और वैसे भी ये इनका फैमिली मैटर है पुषपा जी जी माडम सर कांसलिंग करके इनका केस सॉल्फ करिये फैमिली मैटर था मैडम सर अब थाने का मैटर है ये और क्या गलत बोल रही है ये हर घर में ये टोपा गिरी चल रही है मतलब और अवरत राद देनेक कर दे अपना घर संभालने में बदले में अपनी जरूरतों के लिए भी अपने पती के सामने हाथ पसाड़ना पड़ता है अमा बंद हो जाना चाहिए ये सदियों से चलता आरा रूडिवादी मान सिकता इसके खिलाब तो आवाज उठना ही चाहिए करिश्मा सिंग अब कौन सी बात कहां ले जा रही है ये कोई पहला कपल है जिनकी बीच प्रॉब्लम हो रही है अरे पती-पतनी के बीच ऐसी हजारो प्रॉब्लम्स होती रहती है माडम सर आपको कैसे पता आप तो अभी भी अपने लड़का ढून रहे हो हमारा मतलब है कि हर मसले का हल धरने पर बैठना नहीं होता देखे माडम सर हमें जो कहना था हम कह चुके और आज हमने के बाद एक पुलिस अधिकारी की हैस्यत से नहीं गई बलकि एक आम महिला एक हाउस वाइफ की हैस्यत से कई इसके लिए धरना होना चाहिए इसके खिलाब अवाज उठना चाहिए उसकी जरूत नहीं है करिश्मा सिंग अगर दिमाग हो तो ये मसला बातचीत करके भी हल किया जा सकता है कीजे ना आपको कौन रोक रहे हैं आप अपने तरीके से हल कीजे हम अपने तरीके से निपटेंगे चोईसिंक है या तो अपनी प्रॉब्लम का आपके सामने सत्संग करेंगी या पिर हमारे साथ आके अपने उस तेड़े पती को सीधा करेंगी और उसको सबग सिखाएंगी जहन मैडम सार हमारे लल्ला के तो नसी भी फूटे है मैडम जी हमको लगता है मैडम जी सही कह रही है मुझे भी यही लगता है करिश्मा मैडम सही है और आप कुश्पा जी आपको क्या लगता है मैडम सर हम आपके साथ हैं आप भला गलत कैसे हो सकती है मगड़ चिंता हमें करिश्मा मैडम की हो रही है पता ने अब कौन सा नया प्रपंच रचाने वाली है मेरा पूर हलो जाहिन मैडम सर जी मैडम सर, जैसे अपने कहा था पूरी डीटेल निकाली जिनतन पांडी की पूरी सोशल साइट स्कान की है इनकी पोस्ट की वी फोटोज और अबडेट्स को देख कर तो यही लगता है कि बहुत शरीफ इंसान है बस थोड़ी शौकीन टाइप है हफते में दो बार पालर जाता है मसाज करने के रिए अफिस के बाद अपने दोस्तों के साथ चिल करते फिल्म्स देखते इन शॉट अपनी लाइफ इंज्वाइ करने का कोई मौकानी छोड़ते ओ यह तो मेरे भाई निकले ने ने माडम सार आपको ने अभी के लिए इतना ही हाँ जी माडम सार जय है काहा है असीना मेडम काहा है असीना मेडम देखो बिल्लो जी ऐसे ही बहुत सारा काम पड़ा है अब आप शुरू मत हो जाना ये मिया बीवी की लड़ाई ना थाने में भी लग गई है वही तो, वही तो अगर, अगर मैंने शादी कर ली और मेरे बीवी ने मेरे खिलाब कंप्लेंट कर दी तो आपको मुझे अंदर करना पड़ेगा हुँ नहीं, हसिना मैडम को ये सब रीटन में लिख के देना पड़ेगा मैं बीना लिखा पड़ी के शादी का रिष नहीं लोगा अबे बिल्लू एक बात बता, तेरे दिमार्क में ऐसे आइडियाज आते कहां से अबे चडड़े, पुरी शिदत के साथ अगर कोई प्यार करेगा तो कुछ न कुछ जुगाड हो ही जाता है आ, पड़ प्यार सच्चा होना चाहिए जैसे मेरा और इस थाने का तेरे जैसा नहीं, जहां से परफिम की सुगंद आई, वहां चल दिये अबे तू भी नहा लिया कर कभी, अब तो खुला गूम रहा है वो गया आप दोनों का सैनी, तुम बताओ, तुम क्यो आयो हो यहां पे अरे, मैने सुनाए कि स्थाने में एक नया केस आया किसी बीवी ने अपने ही घर पे काम करने के लिए अपने ही पती से सैंडीरी की दिमांड की है और इस ही केस के चल से, करिश्मा सिंह और अषीना मलिक में फिर से ठन गई है देखो, इसको भी पता चल गया! अब तो बताओ, हषीना मैडम कहा है Ch aisina madam बाहर गई आजाए काम से थोड़ी देर में आ चाही ichts थोड़ी देर क्या करे तुझे मेरा जूटा बहुत पसंदे ना क्यार बड़ातरि ओ चड़ी पॉपे हाँ प्यार बड़ातरि तो किसी और के साथ बढ़ाने प्यार प्यार शीटरि नहीं सहेंगे अत्याचार लेके रहेंगे अपना अधिकार पुश्पा सिंग है कॉंस्टेबल लखनाउ महिला पुलिस्थाना आईए चलते हैं उन से जानते हैं पुश्पा जी पुश्पा जी आप क्या कहना चाहेंगे इस धर्णे को लेकर देखिये हम जो कुछ भी कहेंगे न एक महिला होने के नाते कहेंगे नाही के पुलिस्था इसलिए हमारा कहा बस इसे हमारी व्यक्ति कर्टिपनी समझेगा औफिशल नहीं जी नारी शक्ति शार्थ हो जाईए शार्थ हो जाईए माने जैसे इनसान बिना रीर के हड़ी चल नहीं सकता वैसे ही कोई भी घर बिना ग्रहनी के चल नहीं सकता मगर ग्रहनी को कोई महत्मत देने को तैयार ही नहीं है ना देख रहें न आप नारी शक्ति नारी शक्ति इसलिए एक ध्रहने का सब्रकाबान फूड़ गया और मन कांदोलन बाहर आ गया करिश्मा सिंग जी आप क्या कहना चाहेंगे इस धरने को लेकर देखे बहुत हुआ सम्मान अब इन नारीों को इनके काम का मुहावजा मिलना चाहिए इनके आत्म सम्मान से इनको जीने का हक मिलना चाहिए एक एक नारी होने के नाते हम ये कहेंगे बागी हमारा ज्यूटी हमारा पहला प्राथि मिक्ता है तो जैसा कि आपने सुना व्यक्तिगत रूप से यहां की महीला फुलिस भी मानती है कि रादा सही कर रही है लेकिन अब सवाल ये उठता है कि एक ग्रहनी होने के नाते आत्म सम्मान के साथ साथ जीने का अधिकार भी मिलना चाहिए अब सिर्फ देखना ये है ये धर्णा क्या रंग लाएगा क्या होगा इस केस में आगे जानने के लिए जुड़े रही है हमारे साथ हर न्यूस का एक ही अड़्डा मैं हूँ आपका अपना सनी चट्टा नारी शक्ती हलो हां जी हलो अजी एक आउस बात मज़ा दिया आप लोगों ने मेरी वाइप ने खाना मनाना बंद कर दिया है जैल्दी मांग रही है का ते दुड़े जी जी हमारी बात सुनिए सब ठीक कर देंगे है हां सब ठीक कर देंगे है हलो जी बोलिए सुन जी पूरी अर्थ विवस्ता खत्रे में पढ़ जाएगी मेडम हर कोई गरवेट के बच्टे समालेगा खाना बनाएगा कपड़े दोएगा तो कमाएगा कौन मेडम कमाई नहीं तो टैक्स नहीं तो देश नहीं देश नहीं तो हम नहीं हम नहीं तो यह देखिए फिर पोट्टी करती कर देगे बच्चे ने एक एक मिटेगे, हलो जी हाँ आप पहले शाहन दो जाए हम सब ठी कर देंगे ना विश्वास रखें आप ऐसे क्यूं कह रहे आप हम आप अप हलो अप जी सर, हां सर हमें आपकी बात बिल्कुल सुनाई देरी, आपको आवाज आ रही है? आ आ रही है, हां सर, हां बोली है सर. यह सब क्या हो रहा है, मिस मलिक, पूरे शहर में हंगामा मचा हुआ है, फोन पे फोन आ रहा है, पूरी प्रेस, मीडिया सब पीचे पड़े है, किस-को जबाब दूँ, आदी ओरते धरने पर बैठी है, और आदी ओरतों ने घर का काम करना बंद कर दिया है, आदमियों को घर और बच्चे सबालने बढ़ रहा है, कोई ओफिस नहीं हा रहा है, काम नहीं हो रहा है, पूरी वर्किंग मशीनरी थप पड़िये, ओ क्या रहा है ये? Sir, sir, please, please calm down, I assure you, I will get this under control as soon as possible, okay? You should be Miss Malik, वरना पूरा डिपार्टमेंट प्राउलम में आ जाएगा. हाँ, sir, हाँ, sir, हो जाएगा, आप अपनी स्टैंशन में दीजे, हाँ, sir, वो जो आपको फाइल भेजी थी, सैलरी से रिलेटेड उसका कुछ हुआ? Sir, पांच महिने से यहाँ किसी को सैलरी नहीं मिली, अगर आप साइन कर देते तो… अफिस जाओंगा तो साइन करूंगा, घर के कामसा ही पुरसत नहीं मिल रही, अभी नाश्ता बना कराटा हूँ, अब यूनिफॉर्न प्रैस कर रहा हूँ, अब ये मत बूछिएगा कि वाइफ कहा है, दूसरी औरतों के साथ दरने पे बैठी है, दूसरी औरतों के साथ द हमारे ममी वपा, पहले से और भी जिक्ड़ा कर रहे है, हम आपे ब्रीच ओफ ट्रस्ट का केस कर देंगे, क्या, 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 ब्रीच ओफ ट्रस्ट, उसका मतलब होता है कि, पता है, ये सिखा है किसने तुमें, करिश में दीदी ने, किसने अंस, प्यूंदी और में दीदी अंस, पता है